क्या कोई एडवोकेट जो किसी बार काउंसिल में अपने आप को एज एन एडवोकेट एनरोल करवाता है और कानून की प्रैक्टिस भी करता है, जिसके बाद वो किसी सरकारी नौकरी में चला जाता है और अपनी मर्जी से अपने एनरोलमेंट को रद्द करवा देता है, तो क्या उसे बाद में बार काउंसिल ऑफ इंडिया का मेंबर माना जाएगा? क्या उसे बाद में वकालत करने की परमिशन दी जा सकती है? कुछ इसी तरह के सवालों का जवाब देता है केरल हाई कोर्ट का ये लेटेस्ट जजमेंट। क्या था ये मामला, सब कुछ जानेंगे, आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं case M S Sonia versus state of Kerala case की, और इस केस की सुनवाई जस्टिस अलेक्जेंडर थॉमस और जस्टिस विजू अब्राहम की डिवीजन बेंच कर रही थी। मामला ये था कि यहाँ पर याचिकाकर्ता ने कालीकट यूनिवर्सिटी से लॉ की डिग्री ली थी और 2007 में उसने केरल बार काउंसिल में एनरोलमेंट करवाया था, जिसके बाद उन्होंने क्रिमिनल केसेस के लिए कोर्ट में अपनी प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया था। बाद में केरल सरकार के आबकारी विभाग में लोअर डिवीजन टाइपिस्ट के रूप में उन्हें नियुक्त किया गया था। बाद में उन्हें केरल गवर्नमेंट के आबकारी विभाग में लोअर डिवीजन टाइपिस्ट के रूप में अपॉइंट किया गया था और उन्होंने 2012 में एलडीटी के रूप में सरकार के लिए काम करना शुरू कर दिया था। रूल के अकॉर्डिंग उन्होंने अपनी मर्जी से लॉ की प्रैक्टिस को रोक दिया था, जिसके बाद याचिका ने लोक अभियोजक के पद के लिए आवेदन किया और ये दावा करते हुए कि पहले से ही वो एक वकील है और उसे केरल बार काउंसिल में एनरोलमेंट लिया था, लेकिन इस फैक्ट से कि बाद में उसने सरकारी नौकरी करने के पर्पज़ से अपनी जो लॉ की प्रैक्टिस थी उसको रद्द करवा दिया था, इसलिए उसे बार काउंसिल का सदस्य ना मानना उसके साथ नाइंसाफ़ी होगी। उसने कोर्ट में ये तर्क दिया था कि किसी भी स्थायी नौकरी को, परमानेंट नौकरी को करने के लिए कानून की प्रैक्टिस को रोकना ज़रूरी था, क्योंकि एक बार में एक ही जॉब की जा सकती थी, लेकिन उसका बार काउंसिल में एनरोलमेंट कैंसिल नहीं किया जा सकता, वो जारी रहता है। तो इस तरह से उसे बार काउंसिल का मेंबर समझा जाना चाहिए। कोर्ट ने उसके मामले पर नज़र डाली और ये कहा कि एडवोकेट एक्ट के नियम 43 और 49 को अगर हम एक साथ देखें तो एक वकील किसी भी व्यक्ति, सरकार, फर्म, निगम या संस्था में काम नहीं करना चाहिए जब तक कि वो अपनी लॉ की प्रैक्टिस करता हो, और अगर वो ऐसा कोई भी रोजगार करता है तो उसे बार काउंसिल को सूचित भी करना होगा। जब तक वो व्यक्ति कहीं पर नौकरी करता है तब तक वो वकील के रूप में प्रैक्टिस नहीं कर सकता, उसे अपनी वकालत वहीं पर बंद करनी होगी।
लेकिन रूल फाइव क्लॉज टू और थ्री ये भी कहता है कि अगर कोई व्यक्ति इस उद्देश्य से कि वो नौकरी कर रहा है, अपने एनरोलमेंट को कैंसिल करवा देता है और बाद में अपनी कानूनी प्रैक्टिस को रेगुलर करना चाहता है तो उसे बार काउंसिल में पूरी तरह से पूरे प्रोसेस को फॉलो करते हुए एक एप्लीकेशन को देना चाहिए। तो पूरे मामले को ध्यान से देखते हुए हाई कोर्ट ने ये डिसीज़न सुनाया कि एक व्यक्ति जैसे ही किसी बार काउंसिल में अपने आप को एनरोलमेंट कराता है, बाद में किसी सरकारी नौकरी में चला जाता है और अपनी लॉ की प्रैक्टिस को वहीं पर छोड़ देता है तो नियमों के अनुसार इस तरह का व्यक्ति स्टेट बार काउंसिल का सदस्य नहीं माना जा सकता। ये कहकर उस महिला की अपील को कोर्ट ने खारिज कर दिया।